नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन लेकर आए हैं। यदि आप आठवीं पास है, peon की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है। छत्तीसगढ़ी शब्द नोहर छोहर का अर्थ है। ऑप्शन ए नवयुवक, ऑप्शन बी नवयुवती, ऑप्शन सी दुर्लभ, ऑप्शन डी नहर का किनारा। आप अपने दोस्त से मिलते होंगे तो बोलते होंगे नोहर छोहर हो गए यार, इसका मतलब है कि बहुत दिनों बाद दिखाई पड़ रहे हो, दुर्लभ हो गए हो। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी दुर्लभ। दूसरा प्रश्न है, नैमित्तिक मजदूरी हेतु छत्तीसगढ़ी शब्द है। ऑप्शन ए एवजी बनिहार, ऑप्शन बी सुग्घा, ऑप्शन सी ठेका के मंजूरी, ऑप्शन डी अबेरहा भुगतान। नैमित्तिक मजदूरी हेतु छत्तीसगढ़ी शब्द एवजी बनिहार है। अगला प्रश्न है, कौन सुमिलित नहीं है? ध्यान रखिएगा, नहीं पूछा गया है। नरियाना चिल्लाना, पतियाना विश्वास करना, पंदोली देना सहायता देना, अगोरना घूरना। तो इसमें नरियाना चिल्लाना सही है, पतियाना विश्वास करना भी सही है, पंदोली देना सहायता देना ये भी सही है, तो तीनों सही है। अगोरना का मतलब होता है इंतजार करना, इंतजार करना, जबकि यहाँ पर घूरना दिया हुआ है, तो यही ऑप्शन गलत है। पतो शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए पत्ते, ऑप्शन बी बहू, ऑप्शन सी पोते, ऑप्शन डी पोती। पतो शब्द का उपयोग बहू के लिए किया जाता है, ऑप्शन बी। पशुओं के छत्तीसगढ़ी नाम के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए छेरी बकरी, ऑप्शन बी मेचका मेढक, ऑप्शन सी हुंडरा भेड़िया, ऑप्शन डी चिटरा चिड़िया। मैं मानकर चल रहा हूं कि इसका आंसर आप सभी को पता है। कमेंट करके जल्दी बताइएगा इसका आंसर क्या है। इसका सही जवाब है चिटरा चिड़िया। जौहरिया का आशय है अनुभवी व्यक्ति, अनुभव विहीन व्यक्ति, समवयस्क, अल्पवयस्क। जौहरिया का मतलब होता है संगी संगवारी, आपके समान, तो इसमें है समवयस्क। समवयस्क मतलब आपके आसपास के, तो इसलिए ऑप्शन सी समवयस्क सही होगा।
धरसा छत्तीसगढ़ी शब्द से आशय है। धरसा दाल की एक किस्म, धान कूटने का उपकरण, आज से चौथा दिन, खेतों के बीच जाने वाला रास्ता। धरसा ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में पूछा भी गया है। धरसा जो है खेतों के बीच जाने वाला रास्ता, ये खेत होता है ऐसा ऐसा ये खेत है, तो इसके बीच जाने वाले रास्ता को धरसा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मोहरी किस वाद्य यंत्र को कहते हैं? बांसुरी, शहनाई, ढोलक, सारंगी। मोहरी शहनाई वाद्य यंत्र को कहते हैं। तो इसका आंसर बी होगा, इसका डी है। घोड़े के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द है घोड़वा, घोड़वा, घोड़ा, घोड़ा। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, घोड़वा। होशियार के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द है होशियार, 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 होशियार। देखिए इसमें आपको शुद्ध वर्तनी पहचानना है। होशियार के लिए ऑप्शन बी होशियार सही होगा, छत्तीसगढ़ में होशियार कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अलकरहा से आशय है आलसी, उटपटांग, लगना, मूर्ख, विद्वान होना। अलकरहा का मतलब होता है उटपटांग, जो उटपटांग काम करता है उसे अलकरहा लइका सियार ऐसे बोला जाता है। अनभोटकहा से आशा है अचानक, देरी से, वास्तव में, बेकार। तो इसका आशा है अचानक से। ईर्ष्या के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द है ईर्षा, ईर्खा, ईरिसा, ईरिसा। तो ईर्षा के लिए ईर्खा का प्रयोग किया जाता है छत्तीसगढ़ी में। आकाशदीप का छत्तीसगढ़ी शब्द है आकाशदीप, आकाश दिया, आगास दिया, आकाशदीप। चलिए इसका सही जवाब बताइएगा। आकाशदीप को छत्तीसगढ़ी भाषा में आगास दिया कहा जाता है, तो आगास दिया ऑप्शन सी सही होगा। जंतर का अर्थ है ए जादू, बी यंत्र, सी जनता, डी यात्री। जंतर का अर्थ यंत्र से है, ऑप्शन बी सही होगा। सही सुमेलित नहीं है। गोरस दूध, गोंदली प्याज, खजूर खजूर और नीम। तो इसमें गोरस दूध सही है, गोंदली प्याज ये सही है, खजूर खजूर सही है, औरा, औरा का मतलब होता है आंवला।
तो नीम ऑप्शन में है तो ये गलत हो जाएगा, तो प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अरकट्टा शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? बड़ा नाला, छोटा रास्ता, मुख्य सड़क, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है छोटा रास्ता, ऑप्शन बी। छत्तीसगढ़ी भाषा में सियान का समानार्थी शब्द है मुखिया, मिलान, अनजान, सुजान। सियान छत्तीसगढ़ी में हम मुखिया को कहते हैं, तो ऑप्शन ए सही होगा। हिंदी भाषा के प्रशासनिक प्रचलित शब्द गृह के लिए छत्तीसगढ़ी भाषा में है गेह, घर, गृह, निवास। तो छत्तीसगढ़ी भाषा में गृह को घर कहा जाता है। फुटकर काम के लिए प्रायः छत्तीसगढ़ी भाषा में इसका उपयोग किया जाता है। नानकिन बुता, थोरकिन बुता, काम बुता, काम काज। सही जवाब बताइएगा, थोरकिन बुता इसका सही जवाब होगा। छत्तीसगढ़ी भाषा में रन्नी खोली किसे कहते हैं? रंगने का कमरा, होली खेलने की जगह, रसोई के लिए कमरा, चित्र बनाने की जगह। रन्नी खोली जहाँ पर खाना पकाया जाता है, रसोई घर होता है, उसे कहा जाता है। तो ऑप्शन सी रसोई के लिए कमरा सही होगा। गोसैया मालकिन धनमान का समानार्थी है। ऑप्शन ए भगवान, ऑप्शन बी सुवानी, ऑप्शन सी धनी, ऑप्शन डी बढ़कर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी धनी। क्षेत्रों दिशाओं के संबंध में कौन सा सुमेलित नहीं है? उत्ती पूर्व, बुड़ती पश्चिम, रक्षहु दक्षिण, भंडार उत्तर। सही जवाब आपको बता हुआ है एक, एक दो, एक दो तीन, ऑप्शन डी सभी सुमेलित है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी सभी सुमेलित है। ओनहारी से आशा है रबी फसल, खरीफ फसल, जायद फसल, उपरोक्त सभी। तो ओनहारी का मतलब होता है रबी फसल। लेवना छत्तीसगढ़ी शब्द का आशा है लहसुन, मक्खन, छोटा फल, आटे का लेप। तो इसका सही जवाब है मक्खन, ऑप्शन बी। सिरतोन का शाब्दिक अर्थ है सोना, एकदम स्वच्छ, चिंता, सचमुच। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी सचमुच। मुंधियार से आशा है प्रातःकाल, दोपहर का समय, मध्यरात्रि का समय, शाम का समय, शाम का समय अंधेरा होने के पूर्व। Thank you दोस्तों।